कोरोना महामारी में 1552 केस आने के बाद इंदौर शहर में सत्ताधारी दल भाजपा की चिंता बढ़ गई है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी कोर कमेटी की बैठक बुधवार को भाजपा मुख्यालय इंदौर में रखी गई, जहां कोरोना पर नियंत्रण और संक्रमितों को सहायता और सुरक्षा प्रदान करने को लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से ऑनलाइन चर्चा की।
भाजपा विधायक आकाश विजयवर्गीय ने बताया कि भारतीय जनता पार्टी देश की सबसे बड़ी शक्ति है और इस शक्ति का उपयोग कर संवेदनशील मुख्यमंत्री और अन्य नेता कोरोना के इस दौर में संकट से लड़ रहे हैं और आम जनता के साथ है। विजयवर्गीय के मुताबिक शहर में कोरोना के बचाव वाली रेमडेसिविर इंजेक्शन भी कमी न हो, पर्याप्त मात्रा में सभी को ऑक्सीजन मिले, अस्पतालों में पलंग की तकलीफ न हो, इन सब मुद्दों पर बैठक की चर्चा हुई। कई जगह शमशान घाट में दाह संस्कार में दिक्कतें आ रही है। इसी तरह तुलसी सिलावट ने बताया कि कोरोना कर्फ्यू के दौरान आमजन को राशन पानी की तकलीफ न हो, दवाइयां खरीदने में कोई विघ्न न हो, इसको लेकर भी विशेष तौर पर चर्चा की गई। इंदौर से ब्यूरो राकेश सच्चर के साथ सतीश शर्मा की रिपोर्ट।
काफ़ी ज़्यादा रोष है नागरिकों में, गुस्सा है, क्योंकि वो बोल रहे हैं कि जब उनको आवश्यकता बढ़ रही है तब ये सब लोग गायब हैं, कोई मदद नहीं कर रहा है।
नहीं देखो एक बात सुनो, पूरी सरकार भी साथ में खड़ी है, भाजपा का प्रत्येक कार्यकर्ता खड़ा है। मैं भी तो रोज घूम रहा हूँ आपके सामने, पूरा संगठन घूम रहा है, गौरव भैया मेरे साथ घूम रहे हैं, सारे विधायक घूम रहे हैं, मधु भैया घूम रहे हैं, पूर्व विधायक घूम रहे हैं। अभी आकाश जी ने एक नया प्रयास किया, देखा कि नहीं आपने? उस पार्टी में हर स्तर पर भारतीय जनता पार्टी हर स्तर पर काम कर रही है।
नहीं, पर कहा जा रहा है कि केवल बैठकें हो रही हैं, जमीनी स्तर पर उतना प्रयास नहीं हो पा रहे हैं।
बैठकर नहीं, जमीनी स्तर पर भी काम करेंगे, हम निश्चिंत रहें। हाँ, ऐसे संकट के समय भारतीय जनता पार्टी पूरी जनता के साथ खड़ी है।
अच्छा, बेड को लेके बार बार कहा जा रहा है कि बेड उपलब्ध है उपलब्ध है, लेकिन मरीज जाता है अस्पताल में तो कहा जाता है कि नहीं है।
नहीं थोड़ा नहीं
ऑक्सीजन की भी यही स्थिति है।
ऐसी कोई सेंट्रलाइज व्यवस्था की जा रही है कि जिससे मालूम पड़ सके कि भाई कहाँ बेड उपलब्ध है?
वो आज कर रहा है, आज इसीलिए बात की। नहीं, एक व्यक्ति को अधिगत करेंगे कि वो व्यक्ति पूछे, एक नोडल अधिकारी बना रहा है।
रोल तुलसी भी आपने बैठक बुलाई है संगठन की।
जी।
नहीं, हमारे दोनों अध्यक्ष गौरव जी, राजेश सोनकर जी, सभी विधायक, पूर्व विधायक और सांसद जी, थोड़ी तबीयत खराब थी, सारे लोगों का मनसा ये संकट बड़ा है, महामारी बड़ी है, जो अभाव आ रहा है, जो समस्या आ रही है, हमको सब मिल बैठ कर इसका समाधान करना है, आम नागरिक की आवाज़ बनना है। सरकार अपना काम कर रही है, हमारे जो भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, पूर्व विधायक हैं, संगठन है, पूरा वो अपने काम करेगा। इसलिए हर विधानसभा का अपना अपना इलाका संभालेंगे, वहाँ चिन्हित करेंगे जो कोरोना में जो समस्या आ रही है, कौन सा परिवार गरीब है, उसको क्या सहायता चाहिए, उस परिवार को कैसे हम मदद कर सकते हैं। जैसे बुजुर्ग हैं, वहाँ कोई घर में ही नहीं है, तो वहाँ दवा की व्यवस्था करेंगे, राशन की व्यवस्था करेंगे, वो सारी सुविधा मुहैया कराने का काम भारतीय जनता पार्टी का वर्कर करेगा, टोली करेगी, पोलिंग बूथ का अध्यक्ष करेगा, मंडल अध्यक्ष करेगा, विधायक जी के नेतृत्व में और संगठन के नेतृत्व में। ये हमारा संकल्प और हर व्यक्ति को अनुरोध किया इस संकट में जिस प्रकार से पिछले बार जो अद्भुत काम भारतीय जनता पार्टी के संगठन ने किया था, वो फिर से करने के लिए हम तत्पर हैं।
कहने का मतलब राशन वितरण और ये जो खाद्यान्न वितरण
जो समस्या आएंगी वो सारी समस्या का समाधान करने का भारतीय जनता पार्टी का संकल्प है, वो पूरी कोशिश करेगी।
तुलसी भैया, जनप्रतिनिधियों को लेकर खासतौर से विधायक,
जो वैक्सीन की समस्या आई थी, आपको पता है महाराष्ट्र ने बंद कर दी, सूरत ने बंद कर दी, अभी भिलाई से मिल रही है। मुख्यमंत्री जी से बात की कल, मुख्यमंत्री जी ने देश के प्रधानमंत्री से बात की, वहाँ के मंत्री से बात की, मोदी जी ने स्वास्थ्य मंत्री से बात की, शंकर जी ने बात की, शिंदे जी से बात की, हर स्तर पर प्रयास कर रहे हैं।
अब क्या ऑक्सीजन की सप्लाई सुनिश्चित की जा रही है?
हाँ, भिलाई से भी कर रहे हैं और हम कोशिश रखेंगे, क्योंकि हमारे मध्यप्रदेश में ऑक्सीजन का उत्पादन नहीं होता है, अन्य प्रांतों से ला रहा है और युद्ध स्तर पर हम लगे हैं इसमें।
भिलाई से लिया जाएगा? जो कंसंट्रेटर खरीदने की बात करी है मुख्यमंत्री जी ने, वो कब तक उसका लाभ मिल पाएगा?
हाँ, जल्दी हो जाएगा। और अभी इसको एक हमने जैसे हमारे जो उनके टैंकर आते हैं उसको हम एम्बुलेंस का एक दर्जा दे रहे हैं। पायलट वाले इसको कोई रोके नहीं, जो 12-12 घंटे का विलंब हो रहा है समय पे, क्योंकि आप जानते हैं भिलाई से 72 घंटे में वो आता है, इसलिए हमको थोड़ी समस्या आ रही है। इसको मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि हम एम्बुलेंस का कोई नहीं रोकेगा, ये प्रयास कर रहे हैं।
तक है ना, इसमें कई मौतें हो रही हैं, इसमें किसकी विफलता मानते हैं या क्या मानते हैं? हम आकलन नहीं कर पाई सरकार या जिला प्रशासन आकलन नहीं कर पाया जिस हिसाब से अब जो व्यवस्था है, और आज जो 1552 पेशेंट निकले हैं।
नहीं, देखिए, ये तो पूरे देश का हर नागरिक थोड़ा सा आश्वस्त हो गया था कि कोरोना कम हो गया है, ख़त्म हो गया है। तो सभी लोग कुल मिलाकर के थोड़े से कोरोना को लेकर के रिलैक्स्ड हो गए थे। जनता ने भी मास्क लगाना बंद कर दिए थे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना बंद कर दिया था। इसी प्रकार प्रशासन भी जो पिछले आठ महीने उन्होंने खूब कड़ी मेहनत की थी, वो लोग भी सब थोड़े से वो रिलैक्स्ड हो गए थे। सभी लोग कोरोना से फोकस हट के बाकी की ज़िंदगी पे फोकस करने लग गए थे। किसी ने भी सोचा नहीं था कि कोरोना इतना ज़्यादा तेज़ी से लौट कर आएगा, ऐसा किसी ने कल्पना नहीं की थी। तो उसका परिणाम है थोड़ी सी स्थिति डगमगाई, मगर मुझे लगता है कि सभी लोगों ने अब कमर कस ली है, तो हम लोग पुनः इस पर विजय पाने में सफल रहेंगे। और जो हमने कि ये कोरोना इस तरह से वापस आ सकता है, ये सीख भी हम लोग लेंगे और आगे से जो रिलैक्स्ड हो गए थे उस प्रकार से कभी भी अब नहीं होंगे, हमेशा चौकन्ने रहेंगे। मुझे लगता है अगर इस तरह से आगे काम करेंगे तो कभी भी फिर कोरोना आएगा नहीं। वैक्सीनेशन पे, हाँ, एक बात जो मैं आपको बताना भूल गया, वैक्सीनेशन पे सरकार बहुत तेज़ी से काम कर रही है और हमारा भी सभी जनप्रतिनिधि, सारे हमारे कार्यकर्ता कुछ कई महीनों से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लगे उसका प्रयास कर रहे हैं। और मुझे लगता है एक बार ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लग गई तो वो एक अच्छा सॉल्यूशन दिख रहा है इस समस्या का।
अभी जो एज लिमिट तय की है 45
लोग
बड़े अच्छा उन्होंने कुछ किया।
योजना बना रहे हैं, जैसा कि मैंने बताया कि हमारे पास बड़ा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है, तो उसका उपयोग करके जनता को कम से कम समस्या आए, इसका हम लोग प्रयास करते रहते हैं। तो अभी जैसे हमारी चर्चा हुई है कि हम लोग जो होम क्वारंटाइन है परिवार लोग, उनको भोजन व्यवस्था कराएंगे, ऐसा हमने अभी विचार विमर्श किया है। एक क्वारंटाइन सेंटर हम लोग अपने क्षेत्र में खोल सकते हैं, क्योंकि छोटी छोटी बस्तियां हैं जो वहाँ के, यदि जैसे बहुत ही छोटे मकान है, अगर एक दो व्यक्ति पॉजिटिव आ जाते हैं तो उनको होम क्वारंटाइन होने में बहुत तकलीफ आती है। तो ऐसे छोटी छोटी बस्तियों के लोग वो वहाँ पे क्वारंटाइन सेंटर्स में रह सकते हैं। ऐसी हमारी कुछ अभी प्लानिंग हुई है, शाम तक वो मूर्त रूप लेगी कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा समस्या क्या है और हम हमारी शक्तियों का उपयोग करके कौन सी बड़ी समस्या को फाइट कर सकते हैं, ये हम लोग तय करेंगे और फिर आज शाम से एग्जीक्यूशन चालू होगा उसका।
ठीक है, तो भी और नीचे तक लाना चाहिए ताकि और उसके अंदर।
हाँ, मेरा भी अब मानना है, जैसे मैं भी सेंटर्स पे दौरा किया था, कल भी मैं कई सेंटर्स पे गया था, तो अब 45 से ऊपर के आना कम हो गए हैं, बंद हो गए हैं कई सेंटर्स पे, तो अब उनकी भी ऐसी मांग है। तो निसंदेह अब मैं स्वयं भी डॉक्टर हर्षवर्धन जी से चर्चा करके मांग करने वाला हूं कि अब ये एज लिमिट अब खोल दें, ओपन टू ऑल कर दें, ताकि जो इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा ऑलरेडी बना हुआ है उसका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो जाए।
अभी एक।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।